श्री गणेशाय नमो नमः। मित्रों, Anokha Sangam पंचांग में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विषय में। आज के पंचांग में तिथि, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तृत जानकारी के साथ साथ आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त, अशुभ समय राहुकाल, आज के दिन और रात का चौघड़िया और आने वाले दिनों के व्रत और त्योहारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है। आइए जानते हैं आज का शुभ पंचांग। आज हम जानेंगे 18 अक्टूबर 2024 शुक्रवार का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग। आज विक्रम संवत 2081, शक संवत 1946, कली संवत 5126 चल रहा है। महाकार्तिक पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु शरद, अयन दक्षिणायन। तिथि आज है प्रतिपदा, नक्षत्र अश्वनी, कर्ण कोलव और तैतिल रहेंगे, योग रहेगा वज्र। आइए जानते हैं आज का पंचांग विस्तार पूर्वक। आज कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि एक बजकर पंद्रह मिनट दोपहर तक रहेगी। इसके बाद द्वितीय तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आज के सूर्योदय का समय है छह बजकर चौबीस मिनट सुबह, सूर्यास्त का समय रहेगा पांच बजकर अड़तालीस मिनट शाम को। आज चंद्रोदय छह बजकर बीस मिनट शाम को होगा और चंद्रास्त सात बजे सुबह तक होने वाला है। आज चंद्रमा मेष राशि में विराजमान रहेंगे। आज सूर्य तुला राशि में विराजमान रहने वाले हैं। आज का नक्षत्र अश्वनी एक बजकर छब्बीस मिनट दोपहर तक रहेगा। इसके बाद भरणी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आइए जानते हैं अश्वनी नक्षत्र के बारे में। जिन लोगों के नाम अक्षर च, चे, चो, ला से शुरू होते हैं, ऐसे लोग अश्वनी नक्षत्र वाले होते हैं। इनकी राशि होती है मेष राशि और मेष राशि का स्वामी है मंगल। तत्व की बात करें तो अग्नि तत्व इनका रहता है। गण, देव, नाड़ी आदि नक्षत्र देवता अश्विनी कुमार और स्वभाव से क्षिप्र होते हैं। आज का पहला कर्ण कोलव एक बजकर पंद्रह मिनट दोपहर तक रहेगा। आज का दूसरा कर्ण तैतिल ग्यारह बजकर उनतीस मिनट मध्यरात्रि तक रहने वाला है। आइए जानते हैं आज के कर्ण के बारे में। कोलव कर्ण को शुभ कर्ण की श्रेणी में रखा गया है। इस कर्ण में शुभ और मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। यह कर्ण किसी काम के शुरू करने या किसी यात्रा को करने के लिए लिया जा सकता है। कोलव कर्ण में व्यक्ति को अधूरे बचे हुए कामों को पूरा करने का मौका भी मिलता है। इस समय पर व्यक्ति अपनी जीत के लिए बहुत अधिक प्रयासशील रहते हैं। इस कर्ण में जातक कठोर कर्म भी कर सकता है। अगर कोई सरकारी काम अटका हुआ हो तो इस कर्ण के दौरान उस काम को करने के लिए प्रयास करने से लाभ मिलने की उम्मीद बढ़ जाती है।
जिस व्यक्ति का जन्म तैतिल कर्ण में होता है, उस व्यक्ति को अपने पुरुषार्थ के अलावा सौभाग्य से भी धन की प्राप्ति होती है। तैतिल कर्ण में जन्म लेने वाला व्यक्ति अपने निकट के व्यक्तियों और ग्रुप के सभी व्यक्तियों से स्नेह करता है। इस योग का व्यक्ति जीवन में कई घरों का स्वामी होता है। भूमि भवन के मामलों में उसे धन लाभ प्राप्त होता ही रहता है। तैतिल कर्ण में जन्मा व्यक्ति कोर्ट कचहरी में विजय भी प्राप्त करता है। आज का योग वज्र नौ बजकर चौंतीस मिनट रात्रि तक रहेगा। इसके बाद सिद्धि योग प्रारंभ हो जाएगा। आइए जानते हैं वज्र योग के बारे में। वज्र का अर्थ है कठोर। इस योग में वाहन इत्यादि नहीं खरीदे जाते, अन्यथा उनसे हानि या दुर्घटना हो सकती है। यदि आपने वज्र योग में जन्म लिया है तो आपका व्यवहार सहायता करने वाला और देखभाल करने वाला हो सकता है। आप दान में लिप्त और वंचितों की मदद करना पसंद करते हैं। आप भारी धन मात्रा प्राप्त करेंगे और एक मजबूत सामाजिक प्रतिष्ठा का आनंद भी लेंगे। लेकिन बोलचाल में आप कठोर व्यक्ति हैं। आप संदेहपूर्ण गतिविधियों में शामिल होने वाले भी हैं। आज का शुभ समय, आज का ब्रह्म मुहूर्त चार बजकर बयालीस मिनट सुबह से पांच बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से बारह बजकर उनतीस मिनट दोपहर तक होगा और विजय मुहूर्त का समय दो बजकर दो मिनट दोपहर से दो बजकर चालीस मिनट तक। आज के अन्य शुभ योगों में से सर्वार्थ सिद्धि योग छह बजकर चौबीस मिनट सुबह से एक बजकर छब्बीस मिनट दोपहर तक रहेगा। अमृतकालम योग सात बजकर छह मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट शाम तक रहेगा। आज का अशुभ समय, आज का राहुकाल दस बजकर चालीस मिनट सुबह से बारह बजकर छह मिनट दोपहर तक रहेगा। यमगंड काल का समय दो बजकर सत्तावन मिनट दोपहर से चार बजकर तेईस मिनट तक रहने वाला है। मित्रों, राहुकाल और यमगंड काल दोनों ही अशुभ समय है, इसलिए इन समय के दौरान किसी भी प्रकार के शुभ कार्य, मांगलिक कार्य और नए कार्य प्रारंभ न करें। दिशा शूल की बात करें तो आज पश्चिम दिशा में दिशा शूल है। आज के दिन किसी खास कार्य के लिए, किसी खास प्रयोजन के लिए पश्चिम दिशा में यात्रा ना करें। यदि यात्रा करना अति आवश्यक हो तो दही, शक्कर, जौ और राई इन वस्तुओं का सेवन करके अपनी यात्रा प्रारंभ करनी चाहिए। आइए जानते हैं आज के दिन का चौघड़िया। आज चर समय छह बजकर तेईस मिनट सुबह से सात बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। लाभ समय सात बजकर उनचास मिनट सुबह से नौ बजकर पंद्रह मिनट तक रहने वाला है। अमृत समय नौ बजकर पंद्रह मिनट सुबह से दस बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। शुभ समय बारह बजकर सात मिनट दोपहर से एक बजकर बत्तीस मिनट तक होगा। चार समय अर्थात सामान्य समय चार बजकर चौबीस मिनट से पांच बजकर उनचास मिनट शाम तक रहेगा।
आज रात्रि के चौघड़िए में लाभ समय आठ बजकर सत्तावन मिनट शाम से दस बजकर बत्तीस मिनट तक होगा। शुभ समय बारह बजकर छह मिनट मध्य रात्रि से एक बजकर इकतालीस मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा। अमृत समय एक बजकर इकतालीस मिनट से तीन बजकर पंद्रह मिनट अगले दिन सुबह तक रहने वाला है। चार समय अर्थात सामान्य समय तीन बजकर पंद्रह मिनट अगले दिन से चार बजकर उनचास मिनट अगले दिन सुबह तक होगा। आने वाले व्रत और त्योहारों की सूची में 18 तारीख शुक्रवार आज कार्तिक महाप्रारंभ, 20 तारीख रविवार को करवा चौथ का व्रत, वक्रतुंड संकष्टी चतुर्थी व्रत होगा। 21 तारीख सोमवार को रोहिणी व्रत, 24 तारीख गुरुवार को अहोई अष्टमी, राधा कुंड स्नान और कालाष्टमी का व्रत होगा। 28 तारीख सोमवार को गोवत्स द्वादशी और रमा एकादशी होगी। मित्रों, आज है शुक्रवार। आइए जानते हैं शुक्रवार के दिन क्या करें और क्या ना करें। इसकी प्रकृति मृदु है। यह दिन एक और जहां महालक्ष्मी का दिन है, वहीं दूसरी ओर माता काली का भी। यह दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य का दिन भी है। शीघ्र पतन प्रमेह रोग के रोगियों को शुक्रवार के दिन उपवास रखना चाहिए, क्योंकि यह दिन ओज, तेजस्विता, शौर्य, सौंदर्यवर्धक और शुक्रवर्धक होता है। यह कार्य करें। लाल चंदन लगाएं। पूरब, उत्तर और ईशान दिशा में यात्रा कर सकते हैं। नृत्य, कला, गायन, संगीत इत्यादि रचनात्मक कार्य की शुरुआत की जा सकती है। आभूषण, श्रृंगार, सुगंधित पदार्थ, वस्त्र, वाहन, चांदी के क्रय विक्रय के लिए आज का दिन उचित है। सुख उपभोग के लिए भी यह दिन शुभ होता है। इस दिन खट्टा ना खाएं तो आपके साथ अच्छा होगा। किसी भी प्रकार से शरीर पर गंदगी ना रखें, अन्यथा आकस्मिक घटना दुर्घटना हो सकती है। पिशाची या निशाचरों के कर्म से दूर रहना चाहिए। नृत्य दिशा में पश्चिम और दक्षिण दिशा में यात्रा ना करें। मित्रों, ये था आज का शुभ पंचांग। आज बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नए अपडेट के साथ। तब तक देखते रहें Anokha Sangam का पंचांग और इसे अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में लिखें जय माता दी। आपका वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।